Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान रीट भर्ती परीक्षा के लिए दोस्तों बाल विकास तथा शिक्षा शास्त्र के मॉडल पेपर की टेस्ट सीरीज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपना एक मॉडल पेपर है वो कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों आज इसमें दूसरा नंबर का मॉडल पेपर है। इस मॉडल पेपर में आपको दोस्तों 30 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। दोस्तों 30 क्वेश्चन में से आपके कितने क्वेश्चन सही होते हैं वो आपको कमेंट में बताना है। तो दोस्तों वीडियो आपको पूरा देखना है और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना है, बेल आइकन को दबाना है, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करना है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला प्रश्न,
निम्न में से कौन सीखने के सही स्तर हैं? तो दोस्तों कौन सीखने के सही स्तर हैं ये अपने को बताना है। तो देखो, तथ्य, सूचना ज्ञान प्राप्त करना, बोध और प्रज्ञान, ये सभी स्तर हैं, ये सीखने के सही स्तर हैं। सी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट सेकंड नंबर प्रश्न है, परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में उत्पन्न परिवर्तन को भी अधिगम कहा जाता है। परिपक्वता इत्यादि से व्यवहार में उत्पन्न परिवर्तन को भी अधिगम कहा जाता है। तो ये क्या सत्य कथन है? तो दोस्तों नहीं, ये सत्य नहीं है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिंतन क्या है? तो दोस्तों चिंतन है वो प्रतीकों का प्रयोग है। क्या है? प्रतीकों का प्रयोग। ए नंबर का ऑप्शन इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है चार नंबर प्रश्न है, इसमें देखो अप्रत्यक्ष पथ समस्याओं का उपयोग किस श्रेणी के प्रयोजकों के लिए किया जाता है? अप्रत्यक्ष पथ समस्याओं का उपयोग किस श्रेणी के प्रयोजकों के लिए किया जाता है? राइट आंसर हो जाएगा इसका, वो है प्रौढ़। बी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर है। पांच नंबर प्रश्न है, समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाले सिद्धांत का नाम है। समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाले सिद्धांत का नाम क्या है? राइट आंसर हो जाएगा इसका दोस्तों वो है मानसिक विकास, सॉरी इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सूझ का सिद्धांत। क्या हो जाएगा? सूझ का सिद्धांत। नेक्स्ट यहाँ पे देखो अगला क्वेश्चन है, संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, कथन है। तो दोस्तों ये जो कथन है ये कैसा कथन है? मानसिक है, शारीरिक है, ध्यान का विकास का है, भाषा का है। संवेदना ज्ञान की पहली सीढ़ी है, तो दोस्तों ये कथन है ये मानसिक विकास है। क्या है? मानसिक विकास है। ए नंबर ऑप्शन सही उत्तर। सात नंबर प्रश्न है, व्यक्तिगत भेद में हम पाते हैं। तो व्यक्तिगत भेद में हम क्या पाते हैं? तो दोस्तों देखो विचलनशीलता, प्रतिमानता, ये है, ये अपन व्यक्तिगत भेद में पाते हैं। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। सी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, आठ नंबर प्रश्न है, इसमें देखो, मेरेडिथ के अध्ययन के आधार पर कहा जा सकता है कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं, यानी कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं। तो कौन से बालक? तो दोस्तों अधिक स्वस्थ एवं विकसित, यानी कि सामान्य रूप से उन परिवारों के बालक हैं वो अधिक स्वस्थ एवं विकसित होते हैं जो सामाजिक स्तर से ऊंचे होते हैं। ठीक है, आगे देखो नाइन नंबर प्रश्न, केटल द्वारा विश्लेषित किए गए व्यक्तित्वशील गुणों की संख्या कितनी है? यानी कि व्यक्तित्वशील गुणों की जो संख्या है वो कितनी है? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसमें वो है सोलह। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे चलते हैं दस नंबर प्रश्न, मुर्रे ने एक परीक्षण की रचना करके इतिहास रच दिया, वह क्या है? तो वह दोस्तों क्या है? तो विषय आत्मबोधन परीक्षण, विषय आत्मबोधन परीक्षण। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। ग्यारह नंबर का प्रश्न है, व्यवहारिक बुद्धि को कहा जाता है। तो दोस्तों व्यवहारिक बुद्धि को क्या कहा जाता है? तो मूर्त बुद्धि कहा जाता है। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या है। बुद्धि के त्रिआयामी सिद्धांत के अनुसार बुद्धि के कारकों की संख्या है तो वो कितनी है? तो वो है 120। ठीक है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। एक सौ सॉरी तेरह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखो, परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है। परिवेश की वस्तु जिसे प्राणी प्राप्त करने का प्रयास करता है कही जाती है, तो क्या कही जाती है? तो वो है दोस्तों मोटिव कही जाती है इसको। क्या कही जाती है? मोटिव। याद रखना है दोस्तों आपको, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है चौदह नंबर का प्रश्न है, इसमें देखो, प्रतिभावान बालकों की पहचान के लिए हमें सबसे अधिक महत्व किसको देना चाहिए? प्रतिभावान बालकों की पहचान के लिए हमें सबसे अधिक महत्व है वो वस्तुनिष्ठ परीक्षणों के परिणाम को देना चाहिए। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखो पंद्रह नंबर प्रश्न है, निम्न में से कौन सा तनाव को कम करने के लिए अप्रत्यक्ष ढंग है? तो कौन सा तनाव को कम करने का अप्रत्यक्ष ढंग है? तो दोस्तों वो है उदात्तीकरण। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। सोलह नंबर का प्रश्न है, निम्न में से कौन सी डिसलेक्सिया की विशेषता नहीं है? तो कौन सी डिसलेक्सिया की विशेषता है वो नहीं है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि सीधे या उल्टे हाथ के प्रयोग के संबंध में निश्चय, ये दोस्तों डिस डिसलेक्सिया की विशेषता है।
तो इसमें बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है सत्रह नंबर प्रश्न है, इसमें देखो सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है तो वो कौन सा है? तो वो है दोस्तों शीघ्र सीखता है। सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए। तो दोस्तों हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए तो ये मंदबुद्धि बालक को दी जानी चाहिए। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। आगे देखिए उन्नीस नंबर प्रश्न है, छात्रों में चोरी करने की आदत को कैसे दूर किया जा सकता है? तो कैसे दूर किया जा सकता है? तो दोस्तों उदाहरण देकर दूर किया जा सकता है। बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। बीस नंबर प्रश्न है, अनुसंधान जो सामाजिक समस्या से संबंधित होता है तथा विद्यालय की जनशक्ति के द्वारा विद्यालय में क्रियाकलापों के सुधार हेतु संचालित किया जाता है कहलाता है। तो ये क्या कहलाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है क्रियात्मक अनुसंधान कहलाता है। बी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। इक्कीस नंबर प्रश्न है, उपलब्धि परीक्षण दिए जा सकते हैं। तो उपलब्धि परीक्षण दिए जा सकते हैं, ये दोस्तों दो प्रकार के हैं, चार प्रकार के हैं, छह प्रकार के हैं या तीन प्रकार के हैं, या इनमें से कोई नहीं, या ये सभी। तो दोस्तों आपको कमेंट में बताना है उपलब्धि परीक्षण दिए जा सकते हैं कितने प्रकार से दिए जा सकते हैं। ठीक है, इस प्रश्न का उत्तर आपको कमेंट में देना है। नेक्स्ट है बाईस नंबर प्रश्न है, बालकों को मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार 2009 देश में लागू हुआ। तो ये कब लागू हुआ था? तो ये दोस्तों एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। B number option right answer. Next है, एनसीएफ 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य है। एनसीएफ 2005 में कला शिक्षा को विद्यालय में जोड़ने का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है दोस्तों देखो सांस्कृतिक विरासत की प्रशंसा करना और दूसरा है छात्रों के व्यक्तित्व और मानसिक स्वास्थ्य को विकसित करना। ठीक है, ये दोनों ही कथन है, ये इसके प्रमुख उद्देश्य है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर का ऑप्शन ए और बी दोनों सही है। चौबीस नंबर प्रश्न है, जब बालक की परीक्षा द्वारा मापी हुई योग्यता के सही मूल्यांकन में स्थायित्व होता है तब उस परीक्षा को कहते हैं। यानी कि जब बालक की परीक्षा द्वारा मापी हुई योग्यता के सही मूल्यांकन में स्थायित्व होता है तब उस परीक्षा को कहते हैं। तो क्या कहते हैं? तो विश्वसनीयता कहते हैं। ठीक है, बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, इसमें आप देख सकते हैं कि यहाँ पे खाली स्थान है, में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है।
तो दोस्तों यहाँ पे कौन सा मूल्यांकन? तो ये योगात्मक मूल्यांकन में मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है। योगात्मक योगात्मक मूल्यांकन राइट आंसर। नेक्स्ट है, मनुष्य जीवन का आरंभ मूलतः गठित है। तो ये दोस्तों किसमें घटित है? तो केवल एक कोष में घटित है। बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, सत्ताईस नंबर प्रश्न है, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। तो शैशवावस्था की विशेषता है वो कौन सी नहीं है? तो वह है नैतिकता का होना। ये दोस्तों शैशवावस्था की विशेषता नहीं है। नेक्स्ट है, गामक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास से तथा पैरों के उचित उपयोग से है। गामक विकास से हमारा तात्पर्य मांसपेशियों के विकास से तथा पैरों के उचित उपयोग से है। तो इसको राइट आंसर हो जाएगा शक्ति और गति। ठीक है, डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए उनतीस नंबर प्रश्न है, बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा जाता है, यह का परिभाषा दी है। यानी कि बीसवीं शताब्दी को बालक की शताब्दी कहा जाता है, यह परिभाषा दी है। यह परिभाषा है वो दोस्तों किसने दी है? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका, वो है क्रो एंड क्रो ने दी है। ठीक है, तो सी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, इस अवस्था में मिथ्या पक्वता का समय भी कहा जाता है। तो यानी कि मिथ्या पक्वता का जो समय है उसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो बाल्यावस्था कहा जाता है। बी नंबर का ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा।
तो दोस्तों ये हो गई आज की अपनी क्लास है वो समाप्त हो चुकी है। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।